40 EMF 40 है। चलो एक battery हम लोग के पास, ये कार की battery है, प्लस माइनस EMF, और इसका अपना खुद का कोई internal resistance होता है, ठीक है, और 40 वाट internal resistance R दिया हुआ है, और ये battery EMF 12 volt है और internal resistance 5 × 10 की पावर -2 है। रिसीव ए current समझना 60 एम्पियर। यहाँ पे battery जो है करंट रिसीव कर रही है, ये जो पूरी की पूरी है that is एक battery है, this is the battery, और ये करंट रिसीव कर रही है, मतलब इसमें करंट कहीं एक्सटर्नल सोर्स से आ रहा है, मतलब इसको बोलते हैं charging of battery, charging of battery. ये battery चार्ज हो रही है, तो अगर ये battery चार्ज हो रही है, इधर से करंट आ रहा है, तो terminal potential difference of the battery हमें निकालना है। तो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, तो ये जो पॉइंट्स होते हैं इन दोनों पॉइंट्स के बीच का जो पोटेंशियल डिफरेंस होता है बच्चों, भी कोई भी दो पॉइंट ले लो, यहाँ और यहाँ और यहाँ, तो इन दोनों पॉइंट के बीच जो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस भी है, जब सेल चार्ज होता है या डिस्चार्ज होता है, तो उस भी की कैलकुलेशन हमें करनी है, ठीक है। तो हम सबको पता है इसमें तीन केस है। हाँ, डिस्चार्जिंग का क्या केस होता है, जब सेल यूज हो रहा होता है, डिस्चार्जिंग के केस में terminal potential difference EMF E minus IR होता है। अभी क्या लगेगा बोलो, चार्जिंग लग रहा है, तो चार्जिंग के केस में ये इक्वेशन बदल जाता है, V is equal to EMF plus IR हो जाता है। तो ये तो V की वैल्यू पूछ रहा है, तो EMF E पहले से दिया हुआ है 12 वोल्ट और प्लस I की वैल्यू, I यहाँ से 60 एम्पियर और resistance, internal resistance R 5 × 10 की पावर -2, तो यह आ जाएगा 12 और प्लस 10 की पावर -2, यह आ जाएगा 3 और यह आ जाएगा 15 वोल्ट टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस। तो टर्मिनल पोटेंशियल डिफरेंस 15 वोल्ट और होना भी चाहिए भाई, बाहर का वोल्टेज अधिक होगा तभी तो करंट इधर आएगी। अगर मान लो ये 10 वोल्ट ये 10 वोल्ट आ जाता तो ये क्वेश्चन ही गलत होता, क्योंकि ये 12 वोल्ट है और इधर से 10 वोल्ट है, तो ये battery करंट देती। अभी मैंने इधर 15 वोल्ट लगा दिया तो ये करंट ऐसे जा रहा है, ये रिसीव कर रही है, ठीक है, चार्जिंग डिस्चार्जिंग। तो ये वाली हमारा सोल्यूशन सही है। चलो पोटेंशियल।